चलिए स्टूडेंट्स, क्या हाल है सबके? बढ़िया। जो क्वेश्चन प्रॉब्लम में बताए थे अभी तुम लोगों ने थ्योरी वाले, वो क्वेश्चन करा रहा हूँ अब मैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री
ट्वेंटी फोर, ये दो क्वेश्चन बताए थे। चलो ट्वेंटी थ्री से स्टार्ट कर रहे हैं। ट्वेंटी थ्री में पूछा गया है suggest the most important type of intermolecular attractive interaction in the following pairs. In pairs में जो है आपको इंटरमोलिकुलर अट्रैक्टिव इंटरेक्शन बतानी है, अलग अलग जो भी इनमें प्रेजेंट है। <clears throat> तो इसके लिए सबसे पहली बात एक ध्यान में रखिएगा, जो आपने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा था चैप्टर नंबर फाइव, उसके अंदर आप लोगों ने बहुत सारी फोर्सेस पढ़ी थी, dipole dipole force, dipole induced dipole force, ion dipole interaction और डिस्पर्सन फोर्सेस, लंदन फोर्सेस, बहुत सारी फोर्सेस पढ़ी थी। उन्हीं इंटरेक्शंस के बीच के बारे में ये बात कर रहा है। तो आंसर स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा मैं फैक्ट्स क्लियर कर देता हूँ। बहुत सारे बच्चे होंगे जिनको ये चीज़ें नहीं क्लियर होंगी और अब मैं डायरेक्ट आंसर बता दूँ तो आपको समझ में भी नहीं आएगा। ये आंसर नहीं है, बट आंसर का एक पार्ट समझ सकते हो आपको, आपको कॉपी में नोट नहीं करना ये, बट ये समझने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए सबसे पहले तो इस पर दो तरीके की चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, पहला पोलर मॉलिक्यूल्स और दूसरा non polar molecules. Polar molecules क्या होते हैं? पोलर मॉलिक्यूल्स वो होते हैं जिनको अगर आप तोड़ते हो तो एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव पार्ट आप ऑब्टेन कर लो, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव पार्ट आप ऑब्टेन कर सकते हो जिस भी मॉलिक्यूल को तोड़ के। ऐसे किसी मॉलिक्यूल को हम लोग पोलर मॉलिक्यूल बोलते हैं। जैसे मैंने एग्जांपल दे रखे हैं यहाँ पे, सबसे पहला एग्जांपल है N A C L। N A C L को जब मैंने ब्रेक करा तो मेरे पास में क्या क्या है, एक एन ए पॉजिटिव आया और एक सी एल नेगेटिव आया। तो इस तरीके का कोई भी molecule C S three O H, C S three O negative आया, एच पॉजिटिव आया, इस तरीके का कोई भी मॉलिक्यूल जिसको आप एक पॉजिटिव एक नेगेटिव पार्ट में, पोलैरिटी में डिफरेंस है पॉजिटिव और नेगेटिव पार्ट में दोनों में, तो इस तरीके की में तोड़ सकते हो किसी भी मॉलिक्यूल को, that molecule will be called as polar molecule. However a molecule possessing same polarity और जिसे तोड़ने पे एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव साइन वाली चीज़ें आप ऑब्टेन ना कर सको, are known as non polar molecules. For example यहाँ पे आपको एग्जांपल दिए गए हैं, देखिए पहला एग्जांपल दिया गया है एन हेक्सेन, ये एग्जांपल है। मैंने एग्जांपल लिस्ट करे हैं आपके किसी क्वेश्चन में से लिस्ट कर दिए हैं जिससे क्वेश्चन और आगे समझने में थोड़ा सा आपको आसानी हो जाए। आई टू है, आई टू को अगर आप तोड़ोगे, भाई आई टू के बीच में ये बॉन्ड हो गया, अगर आप आई टू को तोड़ोगे तो पढ़ाया था इलेवेंथ क्लास में क्या बनेगा, यहाँ पे फ्री रेडिकल बन जाएंगे दो, और एक ये वाला फ्री रेडिकल बन जाएगा आपके पास में जब आप आयन को तोड़ोगे तो कोई पॉजिटिव कोई नेगेटिव चार्ज नहीं आएगा आपके पास में। तो इस तरीके की कोई भी मॉलिक्यूल जब तोड़ने पे पॉजिटिव और नेगेटिव एंटिटी आप ऑब्टेन ना कर पाओ, those molecule are called as non polar molecules. अब polar molecules non polar molecules क्यों पढ़ा रहा हूँ मैं इस चैप्टर में, क्यों पढ़ा रहा हूँ इस क्वेश्चन में, क्या जरूरत आ गई, वो अब समझते हैं। देखिए अब अलग अलग इंटरेक्शन अलग अलग मॉलिक्यूल्स की वो मैंने यहाँ पे आपको दिखाई हैं। सबसे पहले इंटरेक्शन देखिए, अगर आपके दोनों मॉलिक्यूल्स नॉन पोलर हो जाते हैं, जैसे दोनों मॉलिक्यूल अगर नॉन पोलर हो गए, यानी कि नॉन पोलर में ही हम नॉन पोलर डाल रहे हैं, तो फोर्सेस कैसी होंगी उस टाइम पे, फोर्सेस होंगी डिस्पर्जन फोर्सेस, ठीक है। अगर दोनों मॉलिक्यूल आपके कैसे हो जाते हैं, दोनों मॉलिक्यूल आपके पोलर हो जाते हैं, तो उस टाइम पे फोर्सेस कैसी होंगी, डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन होंगी।
अगर क्या हो रहा है पोलर मॉलिक्यूल, अगर पोलर मॉलिक्यूल डिजॉल्व हो रहा है किसके अंदर, पोलर सॉल्वेंट के अंदर। पोलर मॉलिक्यूल, ये ध्यान वाली, ध्यान देने वाली बात है, ध्यान रखिएगा, polar molecule dissolved in polar solvent. Polar solvent में इस क्वेश्चन की बात करूँ तो फिलहाल सिर्फ वाटर ही है, तो आप इस क्वेश्चन के हिसाब से ही समझ के चलिए, क्योंकि ज़्यादा मैं इलेवेंथ क्लास का नहीं घुसाना चाहूँगा इसमें कि बच्चे बोर होने लग जाएंगे फिर वीडियो के अंदर। तो पोलर सॉल्वेंट का मतलब मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ वाटर की, ठीक है। जैसे एग्जांपल नमक को हमने पानी में डाला तो नमक N A C L common salt, N A C L क्या है, N A plus C L minus, भाई सबको पता है एक पोलर मॉलिक्यूल है। पोलर मॉलिक्यूल को एक आपने वाटर के अंदर नहीं पोलर सॉल्वेंट के अंदर डाल दिया, तो इसमें क्या होता है कि जो परमानेंट डाइपोल होता है ना वाटर का, और जो आयन बनेंगे एन ए सी एल के टूटने पे, वो दोनों क्या करेंगे, एक दूसरे के साथ में इंटरेक्शन करता है। जैसे मैंने, मैं बोलूँगा कि एन ए पॉजिटिव का जो आयन होगा वो वाटर के मॉलिक्यूल के साथ इंटरेक्ट करेगा, जिसमें वो ऑक्सीजन के साथ में क्या कर सकता है, बॉन्ड बना सकता है। वाटर का मॉलिक्यूल कुछ इस तरीके से होगा, वाटर का मॉलिक्यूल के साथ में बॉन्ड बना सकता है। चलिए इतनी जगह नहीं है मेरे पास में, या क्लियरली मैं लिख नहीं पाऊंगा, समझ सकते हो आप कि वाटर में जाएगा, एन ए प्लस वाटर के साथ में बॉन्ड बनाएगा, यानी कि आयन जो है वो किसी एक वाटर का जो डाइपोल है उसके साथ में इंटरेक्शन कॉज करेगा। अगर आप ये तीनों चीज़ें समझ गए, ये जो टेबल मैंने आपको यहाँ बना के दिया है, अगर ये जिसको भी क्लियर हो गया वो आसानी से इस क्वेश्चन को कर सकता है। एक बार और बता देता हूँ, अगर दोनों नॉन पोल, नॉन पोलर तो डिस्पर्जन फोर्स होगी, दोनों पोलर तो डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन होगा। अगर पोलर सॉल्वेंट के अंदर अगर आप पोलर मॉलिक्यूल को डिसॉल्व कर रहे हो या पोलर सॉल्यूट को डिसॉल्व कर रहे हो तो उसके आयन उस सॉल्वेंट के डाइपोल के साथ में इंटरेक्ट करेंगे तो आयन डाइपोल इंटरेक्शन हो जाएगा। ये तीन तरीके के इंटरेक्शन हैं, बस इनसे ही आपका ये क्वेश्चन अटैम्प्ट हो जाएगा। चलिए पहले पार्ट पे चलते हैं। पहला पार्ट आपको यहाँ पे गिवन है क्या कि भैया एन हेक्सेन और एन ऑक्टेन के बीच में करिए। तो एन हेक्सेन और एन ऑक्टेन दोनों क्लियरली दिख रहे हैं कि दोनों कैसे हैं, दोनों मॉलिक्यूल नॉन पोलर हैं। और अभी मैं ऊपर टेबल में बता के आया था कि if both the molecules are non polar then the interaction between them will be dispersion forces. ठीक, चलिए नेक्स्ट पे अगला दिया है आई टू है और सी सी एल फोर है। आई टू और सी सी एल फोर दोनों के बॉन्ड तोड़ दो, कोई फर्क ही नहीं पड़ता, कार्बन नहीं इलेक्ट्रोनेगेटिव नहीं इलेक्ट्रोपॉजिटिव, कहीं नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज नहीं आएगा। आई टू का भी एग्जाम्पल ऊपर देख ही आए थे, both being non polar, so again the forces between them will be dispersion forces. उम्मीद करते समझ में आ रहा होगा सबको। चलिए third, N A C L O four और water. N A C L O four को अगर आप तोड़ोगे तो क्या क्या ऑब्टेन करोगे आप, एन ए पॉजिटिव और C L O four negative obtain करोगे। और ये कैसे हैं, ये दोनों आयन हैं और किस में डिजोल्व करे हैं हमने, वाटर में डिजोल्व करे हैं। ये किसका एग्जाम्पल हो गया, जो थर्ड वाला आपको अभी मैंने ऊपर दिया था कि अगर आप किसी आयन को या किसी पोलर मॉलिक्यूल को वाटर के अंदर यानी कि पोलर सॉल्वेंट के अंदर डिजोल्व करते हो तो कैसी इंटरेक्शन बताई थी, आयन डाइपोल इंटरेक्शन। तो इसमें कैसी इंटरेक्शन हो जाएगी, आयन डाइपोल इंटरेक्शन। चलिएगा फोर्थ पार्ट, फोर्थ पार्ट में कहा गया है मिथेनॉल और एसीटोन। मिथेनॉल और एसीटोन में बताइए, तो मिथेनॉल और एसीटोन में क्या है कि भाई दोनों पोलर हैं, मिथेनॉल भी पोल, मिथेनॉल भी पोलर है और एसीटोन भी पोलर है। तोड़ के देख सकते हो आप, C S three O H को तोड़ोगे, C S three O positive H negative, ऊपर मैंने अभी देख के भी दिखाया था एग्जाम्पल, ठीक है। C S three C O C S three को तोड़ोगे तो यहाँ पे भी आपके पास में आ जाएगा। दोनों मॉलिक्यूल नॉन पोलर है, दोनों मॉलिक्यूल नॉन पोलर है, इसलिए कैसी इंटरेक्शन आ जाएगी आपके पास में, डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन आ जाएगी। फिफ्थ पार्ट में एसीटोनाइट्राइल और एसीटोन दोनों मॉलिक्यूल फिर से नॉन पोलर हैं, सॉरी फिर से पोलर हैं, तो पोलर मॉलिक्यूल्स के बीच में कैसी इंटरेक्शन बताई थी ऊपर, डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन बताई थी, तो इस केस में भी क्या हो जाएगी, डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन आपको देखने को मिलेगी। ठीक, तो ये पाँच पार्ट थे, उम्मीद करते हैं अब क्लियर हो गया होगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री जो थ्योरी का आप लोगों ने डाउट में बताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, question number twenty four. Question number twenty four में भी यही है, इंटरेक्शन बेस्ड क्वेश्चन है, अगर जिसने ऊपर वाला सही से समझा है वो इसको भी समझ सकता है। क्वेश्चन में क्या बोला गया है, based on solute solvent interaction, solute और सॉल्वेंट के इंटरेक्शन के बीच में ये जो आपको मॉलिक्यूल्स गिवन है, cyclohexane K C L three, C H three O H, C H three C N, इनको हम लोग डाल रहे हैं किसके अंदर, एन ऑक्टेन के अंदर। आपको एक एक करके हम इन्हें डाल रहे हैं एन ऑक्टेन के अंदर, तो आपको इंटरेक्शन बतानी है कि किस तरीके से इनकी इंटरेक्शन होगी और किस तरीके से सॉल्युबिलिटी होगी, मतलब ये सॉल्युबल है या नहीं है, ये बताना है बस आपको, कौन ज़्यादा सॉल्युबल है कौन कम सॉल्युबल है, और इन्हें एक ऑर्डर में अरेंज कर देंगे हम लोग इंक्रीजिंग ऑर्डर में, जैसे क्वेश्चन में बोला गया है। चलिए, इससे पहले क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले मैंने आपको एक Solution में लाइन लिख के दिया यहाँ पे कि like dissolves like. Like dissolves like का क्या मतलब है, ये मैंने आपको चैप्टर में पढ़ाया था, जब मैं आपको पढ़ा रहा था पोलर नॉन पोलर ये सब चीज़ें पढ़ाई थी चैप्टर के अंदर, तो जब बताया था like dissolves like, like dissolves like का क्या मतलब है कि पोलर पोलर के अंदर ही घुलेंगे और नॉन पोलर नॉन पोलर के अंदर ही घुलेंगे। ठीक है, ये सब बातें बताई हुई हैं। ऐसा नहीं है कि पोलर नॉन पोलर के अंदर नहीं घुलेगा या नॉन पोलर पोलर के अंदर नहीं घुलेगा, घुलेगा but not up to full extent, up to a certain extent it will dissolve. तो वही देख रहे हैं। सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, सबसे पहले कर रहे हैं साइक्लोहेक्सेन। साइक्लोहेक्सेन को एन ऑक्टेन के अंदर डालेंगे, एक एक करके कर रहे हैं। साइक्लोहेक्सेन को एन ऑक्टेन के अंदर डाला तो क्या है हमारे पास में, देखो साइक्लोहेक्सेन, साइक्लोहेक्सेन कैसा मॉलिक्यूल है भाई, एक पोलर मॉलिक्यूल है। एन ऑक्टेन भी कैसा मॉलिक्यूल है, एक पोलर मॉलिक्यूल है। तो दोनों पोलर पोलर डाल रहे हैं, दोनों एक जैसे हैं, भाई भाई हैं, तो क्या हो जाएँगे, किसी भी प्रोपोर्शन में मिला दो, सब प्रोपोर्शन में एक दूसरे के साथ में मिल जाएँगे। दूसरे में कह रहा है के सी एल, के सी एल क्या है, एक आयनिक कंपाउंड है। के सी एल एक आयनिक कंपाउंड है, उसे किसके अंदर डाल रहे हैं हम, एन ऑक्टेन के अंदर डाल रहे हैं। के सी एल आयनिक कंपाउंड क्यों है भाई, जैसे अभी पीछे आया था N A C L O four ionic compound था, के पॉजिटिव और सी एल नेगेटिव बना देगा ये डिसोसिएशन करने पे, तो इसीलिए आयनिक कंपाउंड हो गया। आयनिक कंपाउंड को किसके अंदर डाल रहे हैं हम लोग, एन ऑक्टेन जो है, एन ऑक्टेन कैसा है, एक नॉन पोलर कंपाउंड है, उसके अंदर डाल रहे हैं, तो आयनिक कंपाउंड कभी भी नॉन पोलर के अंदर नहीं घुल सकता। तो इसीलिए हमने यहाँ पे लिख के दिया है कि K C L is an ionic compound, so it will not dissolve in n octane अंडर एनी रेशियो या अंडर एनी प्रोपोर्शन, किसी प्रोपोर्शन में नहीं घुलेगा। चलिए थर्ड पार्ट फिर हमने करा सी एच थ्री ओ एच और C H three C N के लिए एक ही पॉइंट में बात कर ली हमने। हमने बोला कि C H three O H और C H three C N दोनों पोलर है, दिख रहा है clearly. C H three C N को भी डिसोशिएट करोगे तो और C H three O H को भी करोगे तो एक पॉजिटिव पार्ट और एक नेगेटिव पार्ट ऑब्टेन हो जाएगा आपके पास में। दोनों पोलर मॉलिक्यूल है, लेकिन C H three O H जो है वो ज़्यादा पोलर है। क्यों है ऐसा? क्योंकि इसके अंदर हाइड्रोजन बॉन्ड है और C H three C N नहीं है उतना पोलर। अगर मैं इन दोनों में कंपैरिजन करूँ तो, तो जो ज़्यादा पोलर होगा वो नहीं घुलेगा उतना ज़्यादा एक्सटेंट पे, क्योंकि हमारे पास सॉल्वेंट कैसा है, नॉन पोलर है। तो जो जितना ज़्यादा नॉन पोलर होगा यानी कि जितना कम पोलर होगा उतना आसानी से घुल जाएगा। कम पोलर कौन है? C H three C N कम पोलर है, तो C H three C N जो है वो ज़्यादा घुल जाएगा, और C H three O H जो है वो ज़्यादा पोलर है तो वो नॉन पोलर यानी कि एन ऑक्टेन के अंदर कम घुलेगा। इसी को अगर मैं सॉल्युबिलिटी के बेसिस पर अरेंज कर दूँ तो अभी हमने बताया था कि भाई आ, क्या हुआ है कि के सी एल, के सी एल तो बिल्कुल भी नहीं घुल रहा उसके अंदर, के सी एल बिल्कुल भी नहीं घुल रहा, तो के सी एल क्या हो जाएगा, लास्ट में आ जाएगा, ठीक। फिर C H three O H क्या था, एक पोलर मॉलिक्यूल था, but as compare to C H three C N ज़्यादा पोलर था, इसलिए उसकी सॉल्युबिलिटी उससे कम है। फिर C H three C N है और साइक्लोहेक्सेन का तो था ही। साइक्लोहेक्सेन में क्या हुआ था, साइक्लोहेक्सेन तो आया ही था आपका ऊपर से, दोनों पोलर पोलर, दोनों नॉन पोलर नॉन पोलर थे तो किसी भी प्रोपोर्शन में घुल जा रहे थे, ठीक है। तो ये ट्वेंटी फोर क्वेश्चन भी क्लियर हो गया होगा। चलिए ये था डाउट्स में। और एक भाई साहब हैं जिन्होंने कहा था कि भैया फोर्टीन क्वेश्चन का भी ज़रा पार्ट इंक्लूड कर दीजिएगा वीडियो के अंदर। तो फोर्टीन क्वेश्चन में यहाँ पे क्वेश्चन नहीं लगाया मैंने, क्वेश्चन आप बुक में चेक कर लीजिएगा। क्वेश्चन में बता देता हूँ जस्ट ऐसे ही आपको कि क्वेश्चन में पूछा क्या जा रहा था। क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा था, क्वेश्चन में कहा गया था कि पॉजिटिव डेविएशन और नेगेटिव डेविएशन बताइए क्या होती है राउल्ट्स लॉ की, और ये बताइए कि जो हमने पढ़ा था, जो नॉन आइडियल Solution और आइडियल Solution में पढ़ा था कि डेल मिक्स जो है वो ज़ीरो होता है उसमें और डेल एच मिक्स ज़ीरो होता है, तो पॉजिटिव डेविएशन में डेल एच की कहानी क्या रहेगी, ये क्वेश्चन में पूछा गया है कि पॉजिटिव डेविएशन में डेल एच कैसा रहेगा, whether it will be zero, positive, negative, और नेगेटिव डेविएशन में क्या रहेगा। तो उस वाले पार्ट का आंसर कर रहा हूँ मैं इसमें, क्योंकि जो पॉजिटिव डेविएशन नेगेटिव डेविएशन क्या होती है राउल्ट्स लॉ से, वो मैं वीडियो में पहले ही समझा चुका समझा चुका हूँ। जिसे नहीं पता है वो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगा उस वीडियो का, उस वीडियो को जाके देख सकता है कि पॉजिटिव डेविएशन और नेगेटिव डेविएशन क्या होती है। चलिए ये आंसर है उस वाले पार्ट का। दूसरे वाले पार्ट का डेल मिक्सचर जो होता है, डेल एच जो मिक्सचर होता है वो पॉजिटिव होता है किसके लिए, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं, दोनों प्रोसेस, दोनों प्रोसेस की बात कर रहे हैं यहाँ पे। हाँ जी, तो क्वेश्चन में पूछा गया है कि डेल एच जो है वो पॉजिटिव और नेगेटिव डेविएशंस के लिए क्या क्या वैल्यू होगी उनकी। तो देखो भाई, डेल मिक्स जो है वो पॉजिटिव है। पॉजिटिव डेविएशन क्या हो रही थी, नॉन आइडियल Solution जो है वो डेविएशन दिखा रहे थे राउल्ट्स लॉ से। पॉजिटिव डेविएशन में क्या केस था, पॉजिटिव डेविएशन में था कि जो वेपर प्रेशर था Solution का वो बढ़ जा रहा था। ऐसा क्यों हो रहा था, वेपर प्रेशर क्यों बढ़ जा रहा था? क्योंकि ए ए बी बी की जो इंटरेक्शन थी वो कैसी थी, वो वीकर थी और, अ, वो स्ट्रॉन्गर थी, और ए बी इंटरेक्शन जो Solution में इंटरेक्शन आ रही थी वो कैसी थी, वो वीकर हो जा रही थी। अब देखो मेरी बात कि मैंने दो चीज़ें ली, मैंने, मैं इधर बता दूँ, थोड़ा सा नीचे कर लेता हूँ इसे। मैंने दो चीज़ें ली थी, मैंने ये वीडियो में बताया भी था, वहाँ से क्लियर हो जाएगा जिनको नहीं समझ में आ रखा होगा। मैंने दो चीज़ें ली, एक लिया ए ए इंटरेक्शन थी, दूसरी मेरे पास बी बी इंटरेक्शन थी। ये दो सॉल्यूट मिला के मैंने तीसरी कोई नई चीज़ बना दी Solution, जो इंटरेक्शन कैसी है, ए बी इंटरेक्शन है। देखो अभी मैंने क्या बोला आपसे कि ये वाली जो इंटरेक्शन है, ये जो दो इंटरेक्शन है, ये इंटरेक्शन कैसी है, ये स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन है। लेकिन ए बी इंटरेक्शन जब इनसे बन रही है, जब इन दोनों को मिला के एक नया Solution बन रहा है, तो ये इंटरेक्शन इनके बीच में वीकर हो जा रही है। इंटरेक्शन वीकर कैसे हो जाएगी भाई, बॉन्ड कैसे टूटेगा, कब टूटेगा, वीक बॉन्ड कब बनेगा, स्ट्रॉन्ग बॉन्ड से। वीक बॉन्ड जब भी बन सकता है स्ट्रॉन्ग बॉन्ड से, जब आप हीट बाहर से दे रहे हो उसे, एनर्जी बाहर से प्रोवाइड करा रहे हो किसी भी तरीके से। अगर आप बाहर से एनर्जी प्रोवाइड कराते हो तो ऐसी रिएक्शन कौन सी हो जाती है, एंडोथर्मिक रिएक्शन। एंडोथर्मिक रिएक्शन के लिए डेल एच कैसा होता है, पॉजिटिव, क्योंकि आप बाहर से दे रहे हो। तो पॉजिटिव डेविएशन में क्या कर रहे हैं हम, स्ट्रॉन्गर बॉन्ड को वीकर बॉन्ड में बदल दे रहे हैं। वो कैसा कर पाएँगे, जब हम बाहर से हीट दे पाएँगे। बाहर से हीट दे पाएँगे तो कैसी reaction, endothermic reaction. Endothermic reaction तो डेल एच कैसा, पॉजिटिव। तो इसीलिए क्या हो जाएगा, पॉजिटिव डेविएशन के लिए डेल एच मिक्सचर जो होगा वो पॉजिटिव हो जाएगा। इसी का उल्टा कर दीजिए, इसी का उल्टा कर दीजिए तो आपका क्या बन जाएगा, दूसरे वाले का समझ में आ जाएगा। देखिए नेगेटिव डेविएशन में क्या कहानी है, ए ए इंटरेक्शन जो है और बी बी इंटरेक्शन जो है वो वीकर है, लेकिन ए बी इंटरेक्शन जो है वो कैसी हो गई है इस बार, स्ट्रॉन्गर हो गई है, जिसकी वजह से वेपर प्रेशर में डिक्रीज देखने के लिए मिलता है नेगेटिव डेविएशन के केस में। अब हुआ क्या, ए ए इंटरेक्शन और बी बी इंटरेक्शन कैसी थी, स्ट्रॉन्गर थी, और ए बी इंटरेक्शन वीकर हो गई है। इसका मतलब स्ट्रॉन्गर से वीकर में बदल चुका है। स्ट्रॉन्गर से वीकर में कैसे बदला होगा भाई, स्ट्रॉन्गर से वीकर में तो जब भी बदला होगा, थोड़ा उल्टा बोल गया मैं यहाँ पे नेगेटिव डेविएशन के केस में, एक बार दोबारा बता देता हूँ मैं आपको लिख के। हाँ देखिए ए ए इंटरेक्शन और ये दूसरी इंटरेक्शन हो गई, कौन सी इंटरेक्शन, बी बी इंटरेक्शन। इनसे मिला के जो हमने बनाया वो क्या, कौन सा बना है, वो बना है ए बी इंटरेक्शन। अब वेपर प्रेशर डिक्रीज होता है, वेपर प्रेशर डिक्रीज होता है तो ये वाले जो इंटरेक्शन होती हैं, नेगेटिव डिविएशन के केस में ये वीकर इंटरेक्शन होती हैं और ये वाली जो इंटरेक्शन होती है ये स्ट्रॉन्गर इंटरेक्शन होती है। अभी बाय मिस्टेक मैं वो पॉजिटिव का ही बोल लिया था, फिर से नेगेटिव में करेक्शन कर लीजिएगा। उसमें ए इंटरेक्शन और बी बी इंटरेक्शन वीकर हैं, उन दोनों को मिला के हमने एक स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन बना दी। हमने एक स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन बना दी। स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन कैसे बनी होगी भाई? वीकर से। जब स्ट्रॉन्ग से वीक बन जाती हैं चीज़ें, स्ट्रॉन्ग से वीक बनेंगी तो वो क्या करेंगी? हीट को रिलीज़ कर रही होंगी। हीट को रिलीज़ करेंगी जब भी तो वो स्ट्रॉन्ग से वीक बनेंगी। ऊपर वाले में क्या देख रहे थे हम? वीक से स्ट्रॉन्ग बना रहे थे। यहाँ क्या कर रहे हैं? क्या हो रहा है यहाँ क्या कर रहे हैं हम लोग? वीक से स्ट्रॉन्ग बना रहे हैं। और वीक से स्ट्रॉन्ग बना रहे हैं तो क्या करना पड़ेगा आपको? वीक से स्ट्रॉन्ग तो जब भी बनेगा ना जब हीट रिलीज़ होगी, तो हीट रिलीज़ हो जाएगी नेचर में। आके हीट रिलीज़ हो जाएगी तो डेल मिक्स जो है वो रिएक्शन कैसी हो जाएगी? Endothermic reaction, sorry exothermic reaction हो जाएगी। बाहर हीट रिलीज़ हो रही है और डेल मिक्स एच जो है उसके लिए कैसा आ जाएगा? नेगेटिव आ जाएगा। डेल मिक्स एच कैसा आ जाएगा? नेगेटिव आ जाएगा। समझ पाए होंगे? पॉजिटिव का डेविएशन का अगर समझ गए हैं तो आप उसको वाइस वर्सा से याद कर लीजिए। जिनको दोनों चीज़ें समझ में आ गई हैं तो बहुत अच्छी बात है। अगर किसी को अब भी कुछ नहीं समझ में आया या इन तीनों क्वेश्चन में किसी को कोई प्रॉब्लम रह गई हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे कमेंट करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो इस वीडियो को ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग देख सकें, और लाइक करिए अगर वीडियो पसंद आई है आपको। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर जिसमें अगले होमवर्क के दिए गए कुछ, कुछ क्वेश्चंस को जो प्रॉब्लम्स आई हैं आप लोगों को उनको डिस्कस करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चलिए टाटा बाय बाय।